स्वागत है हमारे चैनल bsc education lectures में। तो यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं BSc first year major minor math second paper, ठीक है। यूनिट सेकंड का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, y is equal to x cube, वक्र का अनुरेखण कीजिए। अब देखो, वक्रों का अनुरेखण हमने दो प्रकार से बताया था आप लोग के लिए, एक ध्रुवीय समीकरणों के वक्रों का अनुरेखण और एक KartiySamikarnoKeVakroKaAnurekhan। तो इसके हमने बताए थे वक्रों का अनुरेखण किस प्रकार से करना है। ये जो आ, वक्रों का अनुरेखण है ये अपन के कुछ पॉइंटों में पॉइंटों में बटा हुआ होता है, जैसे वक्रों का अनुरेखण, ठीक है। तो इसका फर्स्ट स्टेप होगा, हमने जस्ट इसकी एक पहले वीडियो अपलोड की थी तो उसमें हमने इसकी मेथड बताई कि वक्रों का अनुरेखण किस प्रकार करना है। BSc 1st year की और वीडियोस देखने के लिए आप लोग चैनल की प्लेलिस्ट पर जाइए, क्रम से क्वेश्चन सॉल्व करवाए गए हैं यूनिट बाय यूनिट। तो सबसे पहले वक्र लिखते हैं, दिया हुआ वक्र जो कुछ है अपन का, ठीक है। देखो ये कुछ पॉइंटों के बेस्ड होता है कि वक्रों का अनुरेखण किस प्रकार करना है। फर्स्ट सममिति, सेकंड मूल बिंदु, थर्ड निर्देशाक्षों से प्रतिच्छेदन, फोर्थ अनंत स्पर्शी, फिफ्थ रहेगा वक्र का विस्तार और सिक्स रहेगा अपन का NatiparivartanBindu निकालना। इस प्रकार से वक्र का अनुरेखण हो जाएगा, ठीक है। दिया गया वक्र लिख लेते हैं, y is equal to x cube हो जाएगा, ये हो जाएगा अपना इक्वेशन फर्स्ट, ठीक है। इसके फर्स्ट पॉइंट पर चलते हैं। क्या है फर्स्ट पॉइंट? सममिति। तो देखो सममिति के चार पॉइंट होते हैं। फर्स्ट, अगर x बराबर ऋण x रख ऋण x रखते हैं, अगर यहाँ पे x की जगह पे ऋण x रखेंगे तो ऋण x का क्यूब आएगा, तो समीकरण चेंज हो जाएगा। अपन को कब लेना है? जब समीकरण चेंज ना हो और वैल्यू पुट करें, ठीक है। अगर x बराबर ऋण x रख रहे हैं तो भी चेंज हो रहा है, और अगर y बराबर ऋण y रख रहे हैं तब भी ये समीकरण चेंज हो जाएगा, ठीक है। और अगर x बराबर y रखोगे और y बराबर x रखोगे तब भी ये समीकरण चेंज हो जाएगा। अपन को कब चाहिए? जब ये वैल्यू पुट करें और समीकरण में कोई चेंज ना आए, तब अपन कह सकते हैं ये जो वक्र है वो किस चीज पर स्थित है, ठीक है। तो देखो अगर यहाँ पे x is equal to minus x रखते हैं और y is equal to minus y रखते हैं तब ये चेंज नहीं होगा। देखो कैसे करना है, ठीक है। समीकरण में वक्र में x is equal to minus x व y is equal to minus y रखने पर आप लोग देख सकते हो, रफ में देख सकते हो करके कि किस चीज में ये नहीं चेंज नहीं हो रहा ये वक्र, ठीक है। मतलब ये ज्यों का त्यों है वक्र। तो रखते हैं y is equal to minus y, तो ये अपना माइनस वाई एक्स क्यूब, अर्थात x के स्थान पे क्या रखना, माइनस एक्स, माइनस एक्स का क्यूब हो जाएगा, तो क्या बचेगा, माइनस वाई एक्स क्यूब तीन बार करना है इसका गुणा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, माइनस का एक्स क्यूब ही आएगा, माइनस माइनस का प्लस हो जाएगा या फिर दोनों से माइनस कट जाएगा, लेकिन काटना नहीं पड़ता है, ठीक है। आप लोग डायरेक्ट क्या लिख सकते हो, y is equal to x cube. तो चेंज नहीं हुआ है, जो कहते हैं वही समीकरण आ गया ना। तो क्या कह सकते हैं, जब ये कंडीशन हो कि x बराबर ऋण x और y बराबर ऋण y रखते हैं और समीकरण में कोई चेंज ना आए, तब अपन कह सकते हैं जो वक्र है वो विपरीत चतुर्थांशों में सममित है। क्या लिख सकते हैं, अतः वक्र एक जो है वो विपरीत चतुर्थांशों में सममित है। इसकी कंडीशन यही होती है। अगर x बराबर ऋण x और y बराबर ऋण y रखने पर आप लोग के समीकरण में कोई चेंज ना आए तो आप लोग कह सकते हो वक्र जो है वो विपरीत चतुर्थांशों में सममित है, ठीक है। ये हो गया अपन का फर्स्ट फर्स्ट टॉपिक यहाँ पे कंप्लीट हुआ। अब आते हैं सेकंड मूल बिंदु, ठीक है। सेकंड जो इसका टॉपिक होता है वो होता है, मतलब कुछ ये अपन के टॉपिक होते हैं जिनको वक्रों का अनुरेखण में करना ही पड़ता है, ठीक है। सेकंड है अपना मूल बिंदु। तो मूल बिंदु की हमने क्या कंडीशन लिखवाई थी, अगर अचर पद है तब वक्र मूल बिंदु से होकर नहीं जाएगा। तो आप लोग देख सकते हो वक्र एक में अचर पद नहीं है, अर्थात जो वक्र है वो मूल बिंदु से होकर जाएगा, ठीक है। चूंकि वक्र एक में अचर पद नहीं है, अतः जो वक्र है, अतः वक्र मूल बिंदु से होकर जाएगा, ठीक है। तो ये मूल बिंदु की कंडीशन होगी। अब देखो Vakro Ke Anurekhan में आप लोग के लिए कोई सा भी वक्र दे दिया जाए आप लोग आसानी से वक्रों का अनुरेखण कर सकते हो, क्योंकि ये पॉइंट आप लोग को सब में बताना पड़ता है। तो अभी केवल दो पॉइंट हुए हैं, ठीक है। अब आते हैं थर्ड पर। तो थर्ड क्या है अपना, निर्देशाक्षों से प्रतिच्छेदन। तो इसमें निर्देशाक्षों से प्रतिच्छेदन किस प्रकार करते हैं, यानी बाई अक्ष पर क्या करोगे, x बराबर जीरो रखोगे और x अक्ष पर y बराबर जीरो रखोगे, तो यहाँ से प्रतिच्छेदन बिंदु मिल जाएंगे, ठीक है। आप लोग को निर्देशाक्षों के प्रतिच्छेदन में बाई अक्ष पर बिंदु लेना और x अक्ष पर। अगर आप लोग बाई अक्ष लोगे तो बाई अक्ष का अर्थ क्या होता है, x बराबर जीरो रखते हैं, क्या में, वक्र में, ठीक है। जब बाई अक्ष पर लोगे तो x बराबर जीरो रखने पर, और आप लोग वक्र में x बराबर जीरो रखोगे तो y की वैल्यू क्या आएगी अपनी, जीरो आ जाएगी, ठीक है। इसी प्रकार x अक्ष पर लेते हैं, इसी प्रकार x अक्ष पर, ठीक है। तो x अक्ष का अर्थ क्या है, y बराबर जीरो लेना पड़ता है, एस x अक्ष पर y बराबर जीरो रखने पर, ठीक है। रखते हैं वक्र में तो y is equal to zero रखोगे तो x cube यानी x की वैल्यू भी आप लोग की जीरो आएगी, अर्थात प्रतिच्छेदन बिंदु कौन कौन से हो गए, जीरो जीरो, ठीक है।
ठीक है, तो आप लोग लिख सकते हो अतः वक्र निर्देशाक्षों को जीरो जीरो पर प्रतिच्छेद करते हैं, क्योंकि y की वैल्यू भी जीरो आई, x की वैल्यू भी जीरो आई है। ठीक है, तो अब चलते हैं फोर्थ पॉइंट पर। तो फोर्थ पॉइंट अपना क्या है, अनंत स्पर्शी। ठीक है, आप लोग को इसमें छह पॉइंट का वर्णन करना पड़ता है। एक सममिति, मूल बिंदु, निर्देशाक्षों से प्रतिच्छेदन, अनंत स्पर्शी, वक्र का विस्तार और अपना NatiParivartan Bindu. तो अनंत स्पर्शी देखो, सबसे पहले तो वक्र लिखते हैं। अनंत स्पर्शी कैसे ज्ञात करते थे, फाइव थ्री वन एम निकालते थे। फाइव थ्री वन एम का अर्थ क्या है, जिसमें तीन की घात हो, तो फाइव थ्री वन एम बराबर क्या रखते थे, जीरो। यहाँ से अनंत स्पर्शी का मान आ जाता था। ठीक है, फाइव थ्री वन एम का अर्थ क्या है, तीन घात वाले पद में x बराबर एक, y बराबर m रखने पर तो अपने क्या हो जाएगा, ओनली वन आएगा, जो कि नॉट इक्वल टू अपने जीरो के है। अतः आप लोग देखो अनंत स्पर्शी कैसे निकालते थे, y is equal to m x plus c. जब m की वैल्यू ही नहीं निकाल पा रही है यहाँ पे, तो आप लोग की अनंत स्पर्शी निकाल पाना संभव नहीं है इस वक्र में। ठीक है, अतः आप लोग क्या लिख सकते हो, अतः वक्र। और अगर आप लोग अनंत स्पर्शी को और अच्छे से मतलब समझना चाहते हो तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो अनंत स्पर्शी ज्ञात करने की मेथड जो हमने बता दी है, क्योंकि उसके बेस भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, क्योंकि हर यूनिट इंपॉर्टेंट है, हर यूनिट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक शॉर्ट आंसर टाइप और एक लॉन्ग आंसर टाइप। ठीक है, अतः आप लोग क्या लिख सकते हो, अतः वक्र निर्देशांक वक्र की कोई भी अनंत स्पर्शी ज्ञात कर पाना संभव नहीं है, ज्ञात कर पाना संभव नहीं है। ठीक है, तो ये अनंत स्पर्शी हो गई। अब चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर, वक्र का विस्तार, जो कि इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ये भी हम आप लोग के लिए बता चुके हैं, जो हमने ध्रुवीय समीकरणों के वक्रों का अनुरेखण बताया था उसमें वक्र का विस्तार करना बताया था और इसकी जस्ट पहले वाले में भी बताया था। अब देखो तो वक्र का विस्तार क्या है कि मतलब x की वैल्यू रखना और y का मान निकालना। अर्थात देखो यहाँ पे लेते हैं x की वैल्यू और यहाँ पे लेते हैं y की वैल्यू। ठीक है, इस प्रकार से ये बना लेते हैं। अब मान के चलो अगर x की वैल्यू एक रख रहे हैं तब y की वैल्यू क्या आ रही है वो लिखना। ठीक है, जब x की वैल्यू टू रख रहे हैं तो y की वैल्यू अपनी एट आ रही है वो लिखना है। ठीक है, यहाँ पे अगर माइनस वन रख रहे हो तब क्या आ रहा है वो लिखना है, तो माइनस वन, और x की वैल्यू जब माइनस टू रखोगे तो माइनस एट। देखो कैसे जो ये वक्र है x y is equal to अपना x cube है ना वक्र, और जब आप लोग x की वैल्यू एक रखते हो, ठीक है, अगर x की वैल्यू एक रखोगे तो y की वैल्यू भी वन आएगी या नहीं, तो ये जब x की वैल्यू एक रखी तो y की वैल्यू भी एक आए। ठीक है, अर्थात आप लोग यहाँ पे लिख सकते हो x बराबर एक पर y बराबर एक तथा x बराबर दो पर y बराबर आठ आया है। ठीक है, x बराबर ऋण एक रखने पर y बराबर भी ऋण एक आया है तथा x बराबर ऋण दो रखने पर y बराबर ऋण आठ आया है। ठीक है, ये होते हैं वक्र का विस्तार करना। आप लोग समझ गए होंगे, जैसे जैसे x की वैल्यू रखोगे और वो y के वैल्यू आ जाएंगी। ठीक है, तो x y की वैल्यू ही यहाँ पे रखनी है। अब छठवां आता है NatiParivartan Bindu निकालना। ठीक है, तो NatiParivartan Bindu कैसे ज्ञात करते हैं, d two y upon d x square निकालते हैं। तो वक्र अपन का क्या दिया है, y is equal to x cube. इसको मतलब दो बार अवकलन करना, पहले एक बार कर लेते हैं d y upon d x, यानी एक बार x के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो थ्री एक्स स्क्वायर आ जाएगा। लेकिन चाहिए क्या पड़ता है, d two y upon d x square, क्या आ जाएगा, सिक्स एक्स आ जाएगा। फर्स्ट स्टेप यहाँ पे, फिर इसके बराबर में जीरो रखते हैं तो six x is equal to zero, अर्थात x is equal to आपका क्या आ जाएगा, जीरो। और जब x बराबर जीरो समीकरण एक में रखोगे तो y की वैल्यू भी क्या आएगी, जीरो आ जाएगी। ठीक है, ये हो गया आप लोग के NatiParivartan Bindu जीरो जीरो। ठीक है, ठीक है, तो Vakro Ke Anurekhan में सबसे फर्स्ट पॉइंट आप लोग के लिए सममिति निकालना है। ठीक है, सममिति पर यहाँ पे विपरीत चतुर्थांशों में सममित है ये वाला वक्र। और मूल बिंदु, मूल बिंदु कैसे पता करते हैं, अगर अचर पद है तो मूल बिंदु से नहीं जाएगा और अचर पद नहीं है तो मूल बिंदु से होकर जाएगा वक्र। ठीक है, अब देखो थर्ड आता है निर्देशाक्षों का प्रतिच्छेदन, ये हो गया। ठीक है, इसमें क्या करना पड़ता है, x बराबर जीरो रखो तो अपनी जो वैल्यू y की आएगी वो हो जाएगा निर्देशाक्षों से प्रतिच्छेदन, यानी x अक्ष पर निकालना और y अक्ष पर, और जो बिंदु आएंगे वो कहलाते हैं प्रतिच्छेद बिंदु, यानी प्रतिच्छेद करेगा। फोर्थ पे आते हैं अनंत स्पर्शी। तो अनंत स्पर्शी हम बता चुके हैं कैसे ज्ञात करना पड़ता है, फाइव थ्री वन एम निकालना पड़ता है, फिर उसके बराबर जीरो रखते हैं तो यहाँ से अनंत स्पर्शी आ जाती है। वक्र का विस्तार कैसे करना पड़ता है, एक्स की वैल्यू रखना है और जो बाई एक्स की वैल्यू रखने पर बाई की वैल्यू आए वो कहलाते हैं वक्र का विस्तार करना। और NatiParivartan Bindu भी हम बता चुके हैं। तो NatiParivartan Bindu में क्या करना पड़ता है, d two y upon d x square निकालना, इसके बाद जो d two y upon d x square की वैल्यू आए उसको जीरो के बराबर रख देना, ऐसे NatiParivartan Bindu ज्ञात करते हैं। ठीक है, अब एक और चीज रहती है, वक्र के विस्तार में इसका डायग्राम बनाना पड़ता है। ये वाला क्वेश्चन है जो कि आप लोग ट्वेंटी में भी देख सकते हो, देख सकते हो कितने बार कहाँ कहाँ पूछा गया ये वाला क्वेश्चन। अब देखो ये होता है वक्र का विस्तार, तो ये होता है एक्स अक्ष और ये होता है विपरीत इसका। ठीक है, ये होता है विपरीत चतुर्थांशों में स्थित है ना वक्र, तो देखो विपरीत यानी ऊपर जा रहा है और नीचे जा रहा है। ठीक है, बाई के रूप में दिया है इसीलिए ये बाई अक्ष पर है, ये इसका डायग्राम है। और मूल बिंदु पर प्रतिच्छेद कर रहा है तो ये अपना जीरो जीरो कहलाता है, तो यहाँ पे ये प्रतिच्छेद कर रहा है। ठीक है, इस प्रकार से वक्रों का अनुरेखण किया जाता है। तो वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और जितने भी क्वेश्चन हम सॉल्व करवाते हैं वो सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं। और जो अब नेक्स्ट वीडियो होगी वो भी नती मतलब जी Vakro Ke Anurekhan के बेस्ड ही होगी, लेकिन वो ध्रुवीय समीकरणों के वक्रों का अनुरेखण करके बताएंगे। ये अभी कार्तीय समीकरण है, इसके वक्र का अनुरेखण किया है। अब जो नेक्स्ट होगा वो ध्रुवीय समीकरणों के वक्रों का अनुरेखण होगा। केवल आप लोग के लिए पॉइंट याद रखने हैं। आप लोग अगर पॉइंट का थोड़ा थोड़ा सा भी वर्णन करके आओगे आप लोग को नंबर मिल जाएंगे। Thank you.